हलो फेंस मोथ महुण स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में फ्रेंस इस वीडियो क्लास के थर्व मैं शरू कर रहा हूँ एक सीरिश और इस सीरिश में मैं SSE के previous suggestions को solving करूंगा और इस सारे questions को हम discuss करेंगे detail में इसमें मैं SSE CGL के, CPO के, Stenographer के, MTS के और CHSL exams के जितने भी questions हैं उनको मैं discuss करूँगा, उनके सारे जो भी fundamental details हैं, जो grammatical concepts हैं, उनको मैं सब बताऊँगा और इन questions की मदद से series को यदि आप regularly देखते हैं तो SSE exams जो फूर्थ कमें SSE exams से उनको निकालने में आपको बहुती ज़्यादा help मिलेगी और questions का pattern पता पड़ेगा कि SSE exam में किस तरीके के questions पूछे जाते हैं तो इस video class में मैं set 17, 2017 का ये set 17 है, ये paper हुआ था 9, 8, 2017 को afternoon shift में तो ये real questions है और से इसी तरीके के questions आप expect कर सकते हैं CGL 2018 में तो इस पूरे video class को please ध्यान से सुनिए और end तक देखिए इसको बीच में please skip ना करें जिसमें आपको काफी सारे concepts आपको बताऊंगा तो देखे एक ये spotting रखका question है और 2017 में ये पूछा गया है तो ये जो question है if it would rain they will not come यदि बारिश होती है तो बे लोग नहीं आएंगे इस तरह के जो questions होते हैं इनको हम बोलते है conditional sentences को कि इसमें condition रहती है एक शर्त रहती है तो इस तरह के sentences के दो path होते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं एक part ये है इसको हम बोलते है condition वाला path जिसमें if लगा हुआ रहता है और इस वाले path को हम बोलते है result path एक condition होती है एक शर्त होती है वो शर्त यादी पूरी होती है तो result निकलता है तो इसमें आपको दो चीए तीन चीए आपको ध्यान में रखनी है कि देखे ये वाला जो path होता है conditional path इसको हम if से start करते हैं ये if से start होता है और इसको हम लिखते है present simple tense में और जो result वाला path है इसको हम may के साथ, can के साथ, will और shall के साथ लिख सकते है यदि दौनों path में future tense का इस्तेमाल नहीं होगा एक path में आप may, can, will, shall इसका यूज़ कर सकते हैं लेकिं जो first वाला path होगा जैसे ये condition वाला path है इसको हम लिखते है present simple tense में तो यहाँ पर जो second path है वो तो सही है second path जो है यह वाला जो path है second path जो हम बोलते हैं सही है first part में गलती है तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे it क्या है singular है तो इत के साथ हम क्या बोलेंगे rains बोलेंगे if it rains they will not come यदि बारिश होती है तो वो लोग नहीं आएंगे तो यहाँ पर यह जो word है यह गलत है इसमें ठीक है तो इसमें a part आपका answer है a part मतलब गलत है इसमें और a इसमें आपका answer होगा तो इस तरीके से conceptual clarity के साथ इन questions को आपको करना है question number second देखते है spotting error का देखिए एक यह question है organic pulses are so popular today that many people wonder how they ever lived without them simple यह tense का question है लेकिन काफी tricky इसको कर दिया गया है इस question को काफी tricky कर दिया गया है अब देखिए यहाँ पर हम बात कर रहा है ASMR की तो ASMR क्या होता है present tense और यहाँ पर हम बात कर रहा है lived lived क्या होता है past tense तो क्या हम present और past tense को एक साथ बोल सकते हैं नहीं बोल सकते ठीक है तो यहाँ पर चुकि यह present tense है तो यहाँ पर भी इसको present perfect tense करना होगा, एबर का प्रियोग हम एबर का प्रियोग हम present perfect tense में ही करते हैं तो organic pulses are so popular today that many people wonder how they have how they have ever lived without them, organic pulses organic डालें इतनी popular हो गई हैं कि the main people wonder कि काफी लोग wonder करते हैं, आश्यर करते हैं कि इन डालों के बिना वो लोग कैसे जीए हैं अब तक how they have ever lived without them, तो यहां पर यदि आफ have लगा देंगे, यहां पर ठीक है, यहां पर आपको क्या लगाना है यहां पर आपको लगाना है have, have आपको लगाना है तो have से यह हो जाएगा present perfect tense और यह हो जाएगा present tense, तो दोनों यह consistent एक tense हो जाएगे तो question number two का आपका answer क्या होगा, question number two का answer होगा, C, क्योंकि यह जो गलती है यह C पार्ट में है चलिए आगे के question देखते हैं, fill up देखे, सेम इसी तरीके के question आपसे CPO, CGL और stenographer exams में कूछे जाने वाले हैं तो इसको आप धान से देखिए, my father did not approve the plan of traveling to utraakhand because of bad weather there खराब मौसम की वज़े से मेरे father ने utraakhand जाने का जो प्लान था उसको approve नहीं किया, उसको consent नहीं दी, ठीक है, तो approve के बाद किस proposition को हम प्रियोग करेंगे, यह यहाँ पर आपको लगाना है आपके सामने जो option है, वो चार है, off है, one है, two है and with है, किसको आप लगाएंगे, आप लगाएंगे यहाँ पर off को, क्योंकि approve और disapprove के बाद, off का प्रियोग हम करते हैं, तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा, वो होगा A, question number four देखते हैं I settled Canada last year ठीक है, तो settled past tense है, last year भी past tense है, तो settled होने के लिए, आप कहाँ पर settled हो रहे हैं, Canada में, Canada क्या है, एक देश का नाम है, एक बड़ा देश का नाम है तो बड़े देश के नाम से पहले हम proposition in का प्रियोग करते हैं तो यहाँ पर आपका आंसर होगा in, at का प्रियोग हम करते हैं abiance, जिसका आर्थ होता है suspension, किसी चीज़ को थोड़ी दिर के लिए suspend कर देना या उसको टाल देना abiance, बहुत अच्छा यह word है तो synonym इसका क्या होगा suspension, suspend और इसका ज़िए antonym पूछा जाए तो जल्दी करना इसका antonym होगा expedite commencement मतलब शुरू आर्थ purger क्या होता है to tell a lie in a court court में जूटी गवाही देना उसको हम बोलते हैं purger condone का मतलब होता है देखते हुए भी overlook करना उसको commencement का आर्थ होता है beginning यानि शुरू आर्थ commencement, beginning, purger to tell a lie और condone मतलब overlook आगे देखते हैं dauntless ये word भी काफी बार repeat हुआ है और dauntless का मतलब होता है कि आप में हिम्मत है, आप में power है आप में शक्ती है, आप में confidence है dauntless मतलब आप घबराते नहीं हैं जल्दी, आप जल्दी panic नहीं करते ठीक है, जैसे हम बोलते है it's a very daunting task daunting task मतलब आपको panic करने वाल मज़ा करने वाला, अगली कौन होता है बतसूरत होता है, तो dauntless के और synonym क्या हो सकते हैं dauntless के synonym हो सकते हैं, resolute determined और bold resolute, determined और bold insane करत होता है, crazy और mentally ill तो यहाँ पर यह सारे real questions हैं antonym यहाँ से start हो गए clandestine, यह word भी काफी बार repeat हुआ है clandestine का रत होता है, किसी चीज़ को जब आप secretly करते हैं, that is called clandestine, लेकिन यहाँ पर क्या चाहिए आपको, यहाँ पर चाहिए antonym, तो antonym होगा इसका open, जो की secret का उल्टा है abrupt का क्या रत होता है abrupt का रत होता है sudden or unexpected, sudden or unexpected, अचानक से किसी काम को करना, illicit मतलब illegal, very मतलब careful यह भी एक अच्छा word है, very careful होना या conscious होना तो इन सारे words के meaning मैं यहाँ पर बता रहा हूँ abrupt का मतलब sudden, illicit मतलब illegal, very मतलब careful और एक illicit और होता है E-L-I-C-I-T इसमें double L नहीं आता, E-L-I-C-I-T illicit का मतलब होता है evoke or draw out information किसी व्यक्ती से सूचना या information निकलवाना, इसको हम बोलते illicit, और यह जो illicit होता है जिसमें double L आता है, इसका मतलब होता है illegal, इस very का मतलब होता है careful या conscious तो इस तरह से questions आपके exam में पूछे जाते हैं, यदि आप CGL, CPO, Stenographer exam में 100% short selection लेना चाहते हैं, किसी भी कीमत पर आप short selection लेना चाहते हैं, तो उन सभी aspiring students के लिए मैं एक नया target budget start कर रहा हूँ एक November से, ये online paid classes हैं, और इसमें के बिल 50 seat रहेंगी, इसका link के नीचे description box में मिल जाएगा, वहाँ से इस batch को वहाँ पर जाके इसका पूरे detail देख सकते हैं और इसमें के बिल 50 ही seat अबेलिबिल रहेंगी question number 8 देखते हैं, एंटोनीम के question है intrapid, intrapid, देखिए English में एक word होता है trepidation, जिसका मतलब होता है घबरा जाना, trepidation मतलब घबरा जाना या panic हो जाना तो intrapid मतलब नहीं घबराना, या panic नहीं होना, तो इसका मतलब क्या होगा fearless होना या bold होना fearless होना या bold होना लेकिन यहाँ पर आपको synonym नहीं चाहिए यहाँ पर क्या चाहिए, एंटोनीम तो एंटोनीम क्या होगा, meek, meek मतलब सीधा सादा, डब्बू, सम्मिसिब जो bold नहीं है, जो बात तुरंद माल लेता है, that is called meek तो एंटोनीम आफ intrapid is meek, ठीक है greed क्या होता है, greed होता है लालच, काइंड, दयालू, साई का अर्थ होता है, आहें भलना तो intrapid के synonyms क्या हो सकते है, fearless हो सकता है bold हो सकता है, meek का synonyms क्या हो सकता है, सम्मिसिब और gentle हो सकता है, साई का मतलब आहें, बनना greed का मतलब लालच a desire for more, ठीक है तो इस तरीके से ये word भी काफी important है, और कई बार SSE exams में पूछा गया है intrapid का end name होगा meek और interpret के synonyms और fearless और bold next question देखते हैं, idiom और phrases के to steal a march, to steal a show भी होता है, to steal a march और to steal a show इसका मतलब दूसरों से आगे निकल जाना बहुत अच्छी performance देना कहीं पर दूसरों को out shine कर देना, दूसरों को out shine कर देना, तो to steal a march to steal a show out sign इसका सही answer होगा, out sign, to steal a march इन्हें जिफी, ये question भी काफी बार repeat हुआ है, SSC exams में इन्हें जिफी का मतलब होता है, इन्हें हरी जल्दी से किसी काम को करना तो यहाँ पर इसका answer होगा something that is done very quickly something that is done hurriedly or something that is done very quickly, तो ये इसका यहाँ पर सही answer होगा इन्हें जिफी, question number 11 देखते है, after he arrived from office, he goes to gym देखें, ये भी एक conditional sentence मान सकते हैं इसको आप, इसमें भी दो पात होते है, एक पात होता है present simple tense वाला, और दूसरा पार जिसको after या before के साथ लिखा जाता है, उसको हम लिखते हैं present simple tense में, after he arrived from office, office से आने के बाद he goes to gym, वह जिम जाता है जिम जाता है, मतलब office से आने के बाद तो office से आने के बाद जो काम है वो एक routine काम है, वो daily होता है इसलिए इसको आप past tense में नहीं लिख सकते इसको आपको लिखना होगा present simple tense में, तो यहां पर आपको बोलना होगा, after he arrives after he arrives ठीक है, see आपका सही आंसर होगा इसमें, after he arrives question number 12 देखते हैं, when I first saw Ankit, he was playing cricket जब मैंने पहली बार Ankit को देखा तो वो cricket खिलना था when I first saw, तो यह है past simple tense, यह है आपका past simple tense, और यह है आपका past continuous tense, तो past simple और past continuous tense का एक combination होता है, जो की सही होता है, past simple tense को past continuous tense के साथ अक्सर जोड़ा जाता है, तो इस sentence में कोई गलती नहीं है, और इस sentence का आंसर होगा आपका no improvement, no improvement will be your answer question number 13 देखते हैं, substitute of the phrase, यह one word substitution है, mania for trouble, एक होता है mania, एक होता है phobia mania का मतलब होता है डर, phobia का mania का मतलब होता है पागल पन और phobia का मतलब होता है डर, ठीक है mania का मतलब होता है डर, mania मतलब पागल, ठीक है phobia मतलब डर, तो कई तरह के mania होते हैं, कई तरह के phobia होते है, mania for trouble travel करने का बहुत ज़दा शौक, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे, ड्रोमो मैनिया, हाइपो मैनिया मतलब पागलपन से नीचे की स्टेट होती है, that is called हाइपो मैनिया, मेगालो मैनिया मतलब पौवर और पैसे के लिए जो तरब होती है, जो डिजायर होती है, उसको हम बोलते हैं मेगालो म और निम्फो मैनिया, निम्फो मैनिया का मतलब होता है excessive sexual desire in women, तो इस तरीके से मैनिया फ़र ट्रेबल का आर्थ होगा, डुमो मैनिया और यहाँ पर सारे answers आप देख सकते हैं, question number 14 देखते हैं, one who has suddenly gained new wealth, power और prestige, एक ऐसा विक्ती जिसको अचानक से पैसा, दौलत और शौलत मिल गई है, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे, परवेनू, ठीक है, परवेनू इसको हम बोलेंगे, इगोटिस्ट जो अपने बारे में बहुत ज़्यादा बातें करता है, that is called इगोटिस्ट, इमपोस्टर जो पाखंडी या ढोंगी होता है, और ढोंग रच के, वो दूसरों को ट्रिक करने की कोशिश करता है, that is called इमपोस्टर, इमपोस्टर या fraudulent भी इसको हम बोल सकते हैं यहां इस T से इसको आप identify कर सकते हैं, इगोइस्ट, इगोटिस्ट, इमपोस्टर, प्रिटेंडर होता है, परवैनू जिसको अचानक से दौलत और शोरत मिल गई है, इस कलरी है किचिन में, एक पैंटरी में एक सेक्षन होता है, जहां पर सबजीयों को काटा जाता है और सा परवैनू परवैनू आपिस्टार्ट या शोशल क्लाइमबर या इसके लिए कई वर्ड है, एरी विस्टे भी बोलते हैं और वल्गेरियन भी बोलते हैं या आपिस्टार्ट भी बोलते हैं इसको, इसकलरी, a small room or section of a pantry where vegetable is cleaned and trimmed, चले आगे देखते हैं, find the incorrectly spelt word, और incorrectly spelt word, ज जिस word की spelling गलत है वो आपको निकालना है, एक्वी सेंस का मतलब क्या होता है, एक्वी सेंस मतलब जो डबू है, सीधा साधा है, compliant है, amenable है, consenting है, आसानी से आपकी बात को मान लेता है, आसानी से सहमत हो जाता है, उसको हम बोलते हैं, एक्वी सेंस, ये काफी important word है, alienate मतलब ह नहीं आता, इसका answer क्या होगा, इसका answer होगा D, अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कुछ स्पैलिंग्स, एक्वी सेंस, compliant, या इसके लिए काफी सारे सनोनिम से है, compliant है, amenable है, consenting है, compliant है, tactable है, alienate का मतलब होता है, strange या isolate करना आपने आपको, ठीक है, beligerent मतलब aggressive, sabotage मतलब disrupt करन या incapacitate करना, उसकी capacity को खतम कर देना, ठीक है, तो यह काफी सारे important words है, question number 16 देखते है, find the incorrectly spelled word, aluminium में double L नहीं आता, symmetry सही है, recommend, RECO, double M, E, N, D, recommend सही है, satellite में double L आता है, सही है, aluminium, यहाँ पर आपका answer होगा, ठीक है, symmetry हम बोलते है, a large burial ground, जहाँ पर लोगों को दफनाया जाता ह है, that place is called symmetry, or a large burial ground, question number 17 देखते हैं, यह परेजंबल के question है, परेजंबल के question को, paragraph को कभी भी हम प्रोनाउन से स्टार्ट नहीं करते हैं, तो यह है प्रोनाउन, यह है प्रोनाउन, और यह है प्रोनाउन, sentence स्टार्ट होगा, noun से, यानि यहाँ से sentence स्टार्ट होगा, self-esteem is how much you value yourself and how important you think you are, self-esteem क्या होता है, self-esteem में यह परका जाता है, जाना जाता है, कि आप अपने आपको कितना importance देते हैं, और how important you think you are, it is how you see yourself and feel about yourself, देखें, यहाँ पर एक simple logic बता रहा हूँ है, इसके बाद यह sentence इसलिए आएगा, क्योंकि यह दोनों positive sentences हैं, ठीक है, यह दोनों negative sentences है तो इसमें आपका जो pair बनेगा, वो RS से बनेगा, RS, RSPQ, RSPQ इसमें आपका answer बन जाएगा, ठीक है, यह यहाँ से start नहीं होगा, क्योंकि यह pronoun है, यह pronoun होगा, यह pronoun है, नाउन से start होगा, और noun के बाद इसके बाद यह sentence यह आएगा, क्योंकि यह दोनों positive sentences हैं, और यह दोनों लिखते हैं most of them नहीं यहां से start नहीं होगा most of them में them जो है यह प्रोनाउन है it में it प्रोनाउन है such में such प्रोनाउन है तो यहां पर sentence start in pronoun से नहीं होगा sentence start होगा यहां से crude mineral oil यह एक noun है यहां से start होगा crude mineral oil comes out of the earth as a thick brown or black liquid with a strong smell ठीक है अब इसमें हम एक चीज की बात कर रहे हैं crude mineral oil की बात कर रहे हैं इसलिए हम most of them यहां नहीं बोल सकते हम यहां पर such hydrocarbons भी नहीं बोल सकते क्योंकि यह दोनों ही plural noun है most of them का मतलब है कि plural है such hydrocarbons मतलब plural है यही केबल यहां पर एक singular है तो इसमें आपका जो pair बनेगा वो बनेगा qr qr से आपका start होगा qr qr हां लेकिन qr के इसमें दो option है तो इसलिए आगे देखते हैं क्या होगा इसमें it is a complex mixture of many different substances each with its own individual qualities ठीक है most of them इसके बाद हम बोलेंगे उसके बाद हम सच बोलेंगे ठीक है तो ps इसमें बनेगा आपका qr ps qr ps इसमें आपका answer बन जाएगा he shall have bought a car ये passive voice है he shall have bought a car he subject है shall have bought verb है car इसमें object है sentence बनेगा car से a car would have been ठीक है shall का हो जाता है shall have और shall have का हो जाएगा shall have been या would have been a car would have been bought by him car would have का shall have और will have बराबर होते हैं तो shall have के स्थान पर इसमें जाएगा would have a car would have been bought by him d answer है 20th question देखते हैं the teacher said to the student have you brought your lunch ये question है और yes no question है तो इसमें हम बोलेंगे the teacher asked आएगा एक तो और इसमें if का प्रियोग होगा हैब का क्या हो जाएगा हैब का हो जाएगा हैड तो इसमें आपका आंसर बन जाएगा the teacher asked the student if he has नहीं होगा हैड होगा the teacher asked the student if he had bought his lunch ये यू जो है ये object के साफ से चेंज होगा student के साफ से चेंज होगा student किस्ट्वेंट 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 क्या है pronoun है तो यहां पर आजाएगा हिज the teacher asked the student if he had brought his lunch तो c इसमें आपका सही आंसर होगा ये है आपका close test और इसको हम पढ़ते हैं children need to be taught the importance of hygiene early on so that it becomes a देखें इसमें बताया जा रहा है कि children को बच्चों को साफ सफाई की आदतों के बारे में शुरुआत में ही बताया जाना चाहिए ये अब शुरुआत में ही बताते हैं तो ये क्या बन जाएगी ये एक habit बन जाएगी तो यहां पर आंसर होगा बी children need to be taught the importance of hygiene early on so that it becomes a habit children are the most to hygiene related disorder मतलब यहां पर क्या बोला जा रहा है कि children are the most vulnerable मतलब बच्चों को hygiene related disorder ज्यादा होते हैं इसके निशूस ज्यादा होते हैं तो बनने बिल का एक वर्ड आपको चाहिए और यहां पर एक ऐसा वर्ड भी आप लगा सकते हैं जो टू के साथ मैच करें और तू के साथ जो मेच करता है वर्ड वो है ससेप्टेबिल ससेप्टेबिल का मतलब बनने मिल बतलब वह ज्यादा प्रोन रहते हैं चिड़न आर मोस्ट ससेप्टेबिल तो हाइजीन रिलेके डिस ओर लाइक स्कीन इशू एंड रैसेज टीच देम अल्ली ओन अबाउट वाट टू उनको सुरात में ही बताना पड़ता है कि क्या चीज़ को हम अब देखें रीड राइट और लरन का तो कोई कोई सैंसी नही और टीच देम अल्ली अल्ल अबाउट वाट स्कू आववाट टीच देम टेकिंग आ फीु मैज़स मैज़स दो बतना पड़ता है कि ऐसे उपाय करें कि आपको बीमारिया नहीं लगें, तो मैजर जो होते हैं कैसे होते हैं? साबधानी वाले मैजर, scientific मैजर कि हम यहां बात नहीं कर रहे हैं, यहां हम बात कर रहे हैं precautionary measures की, तो B यहां पर आपका सही answer होगा, to prevent infections and disease is मतलब उनको बताना कि precautionary measure को लेना जरूरी है ताकि बीमारियों से बचाव हो ये क्या है ये जरूरी है ये जरूरी है तो जरूरी का equivalent word क्या है imperative तो यहाँ पर इसका answer होगा यहाँ पर इसका answer होगा imperative तो इस तरीके से इस video class में मैंने 2017 का set number 17 लिया है और 25 कोश्टन बताएं सेम इसी तरीके का आपका CGL Tier 1 का pre stenographer का pre और CPO का pre होगा इस तरह के सेम questions आएंगे और यदि आप target oriented त्यारी करना चाहते हैं तो एक fresh batch मैंने start किया है एक November से इसको आप join कर सकते हैं इसका link आपको नीचे description box में